Hey everyone, welcome to coffee bee podcast. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं चुलबुली सी, नटखट सी, प्यारी सी ससुराल गेंदा फूल की सुहाना ए के ए ragini khanna के बारे में। अब देखिए, ससुराल गेंदा फूल जो था वो तो सुपरहिट हुआ था, तो ragini khanna को ज़्यादा मौका क्यों नहीं मिला? ragini khanna ने ससुराल गेंदा फूल के बाद शोज़ भी जो है होस्ट किए थे, जिसमें इंडिया बेस्ट ड्रामेबाज, गैंग्स ऑफ वासेपुर, उसके अलावा उन्होंने बहुत सारे अवार्ड्स को भी जो है होस्ट किया था। तो इतना ज़्यादा काम करने के बावजूद, एक पॉपुलर शो करने के बावजूद रागिनी जो है वो वहाँ तक क्यों नहीं पहुँच पाई जहाँ उनकी जो है कॉम्पिटिटर पहुँच गई। मतलब कि उनके कंपटीशन में कौन था? देबोलीना थी और निया शर्मा वगैरह वगैरह, उस टाइम पे उन सारी एक्ट्रेसेस के शोज़ आते थे। तो अभी भी वो सुपर एक्टिव है, लेकिन रागिनी जो है उन्होंने ससुराल गेंदा फूल के बाद ऐसा कोई बड़ा शो किया क्यों नहीं? ragini khanna के बारे में बताओ तो ragini khanna कृष्णा अभिषेक की जो है कज़िन लगती है, गोविंदा जी की भांजी लगती है और सौम्या सेठ की भी जो है वो सिस्टर लगती है, कज़िन सिस्टर। तो ragini khanna के जो है इंडस्ट्री में भी रिश्ते अच्छे थे, मतलब गोविंदा जी की भांजी है। लेकिन हाँ, रागिनी ने ये भी बताया अपने इंटरव्यू में कि गोविंदा जी की भांजी होने का उतना खास उसको फ़ायदा हुआ नहीं, क्योंकि वो भांजी है, उनकी बेटी या बेटा नहीं है, तो उतना कुछ उनको फ़ायदा नहीं हुआ और ये हकीकत भी है। रागिनी को बतौर सुहाना जानते हैं, ना कि गोविंदा जी की भांजी की। तो ये बात तो सही है कि रागिनी ने जो भी किया अपने दम पर किया। और हाँ, ससुराल गेंदा फूल से पहले भी रागिनी ने दो शो किए थे, रंजू की बिटिया कुछ कर दिखाएगी एनडीटीवी इमेजिन पे, और भास्कर एंड भारती, जो कि एक ऐसा आदमी होता है जो कि बहुत बड़ा मिसोजिनिस्ट होता है, तो उसको श्राप मिलता है, उसकी बॉडी पूरी लड़कियों वाली हो जाती है। तो Bhaskar and Bharti, mister and Mrs जो था, एक मूवी आपने देखी होगी, उस हिसाब का वो शो था। दोनों ही शो बहुत बढ़िया थे। रागिनी को वहाँ पे भी जो है पॉपुलैरिटी मिली थी, रागिनी के काम को सराहना मिली थी, लेकिन जितनी पॉपुलैरिटी बतौर सुहाना रागिनी को मिली उतनी उन दो दो शो से नहीं मिल पाई थी। तो बात करें ragini khanna जो है उनकी मम्मी की, यानी कि गोविंदा जी की सिस्टर की, kamini khanna जी। kamini khanna जी जो है उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा उतर चढ़ाव देखे हैं। kamini khanna जी खाना बना रही थी, यानी कि ragini khanna की मदर, तब जो है स्टव फटता है और कामिनी जी जो है सेवेंटी परसेंट जो है उनके बॉडी पार्ट डैमेज हो जाते हैं। कामिनी जी को हॉस्पिटलाइज किया जाता है, जहां पर बाईस दिन उन्हें एडमिट किया जाता है और रिकवर होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। उसके बाद जो है उनकी शादी हो जाती है रागिनी के पप्पा के साथ, यानी प्रवीण खन्ना जी के साथ। अब रागिनी बताती है कि उसकी मम्मी बहुत ज़्यादा खुददार है। दो हज़ार पाँच में दोनों अलग होने का जो है फैसला करते हैं। रागिनी की मम्मी कामिनी जो है एक भी पैसा लेने से मना कर देती है कि जो भी मैं करूँगी अब खुद के दम पे करूँगी, मैं एलमनी नहीं लूँगी।
कामिनी जी जो है उन्होंने 300 एडवर्टीजमेंट लिखी है, वो एस्ट्रोलॉजर है, वो ब्यूटी विथ एस्ट्रोलॉजी की फाउंडर भी है, उन्होंने 23 बुक्स लिखी है और वो म्यूज़िक डायरेक्टर भी है, यानी कि राइटर, म्यूज़िक डायरेक्टर, वो मल्टी टैलेंटेड है रागिनी की मम्मी कामिनी जी। अब बात आती है कि जो रागिनी है वो अचानक से टेलीविज़न से गायब हुई क्यों? बहुत लोगों का मानना ये है कि टीवी की जो है केजो, सबको ही पता है कि टेलीविज़न की केजो कौन है। टेलीविज़न की केजो जो है, आप अगर गूगल करोगे तो रागिनी के साथ उनके फ़ोटोज़ मिल जाएंगे। नेटिजन्स का मानना है कि यूनिटी कपूर जो है उसके साथ डिफरेंसेस चल रहे थे रागिनी के, जिसकी वजह से रागिनी को काम मिलना बंद हो गया। अब जैसे ही कोई इंसान सोचो आसमान में है, वो सितारा है, जैसे ही उसको काम मिलना बंद हो जाता है तो असर पड़ता है इंसान के अंदर, वो लोनलीनेस पैदा होती है, उसको कुछ अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि एक वक्त पे जो सितारा था आसमान में चमक रहा था वो अब एक कॉमन इंसान बन गया, उसको कहीं काम नहीं मिल रहा, ये सब चीज़ें हो रही है, तो किसी को भी दुख होगा। और मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि ऐसा ही था, ऐसा नेटिजन्स का मानना है। और बहुत लोगों के साथ जितने मैंने एग्जाम्पल देखे हैं, यूनिटी जी ने सेम चीज़ें करी है, जब तक उनके ग्रुप में है तब तक वो ठीक है, अगर उनके अगेंस्ट में जाएंगे तो भाई फिर वो काम नहीं मिलता, आपको सर्वाइव करना बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत बड़े एग्जाम्पल है मोना सिंह, प्राची देसाई, आप देख लो जब तक यूनिटी के कनेक्शन में थे तब तक उसे कुछ ना कुछ शो में मिल ही जाता था काम करने को, लेकिन जब से वो अलग हुए तब से तब से आप देख लीजिए प्राची देसाई इतनी टैलेंटेड एक्ट्रेस है, फिर भी उसको काम नहीं मिल रहा है। उसकी जगह पे आप देख लीजिए नेपो बेबीज़ हो गए, सबको काम मिल रहा है। तो यूनिटी जी जो है पावरफुल तो है। अब देखिए सवाल ये आता है, आप ये बोलोगे कि यूनिटी ने तो आउटसाइडर को बहुत मौका दिया है, वो बॉलीवुड वालों की तरह नहीं है। एक बात बताइए मुझे, टेलीविज़न पे नेपोटिज्म चलेगा कैसे? हम्म टेलीविज़न पे नेपोटिज्म चलेगा कैसे? कोई भी अगर मूवी का कोई एक्टर है, अपनी जानवी ले लो या तो अनन्या ले लो, सारा ले लो, क्या वो टेलीविज़न में काम करेगी? जहाँ पे 16 घंटे काम करना पड़ता है वो टेलीविज़न में काम करेंगी? वो नेपो बेबीज कभी नहीं करेंगे ना। तो सवाल ही नहीं पैदा हुआ कि टेलीविज़न पे नेपोटिज्म चलेगा। यहाँ पे फ्रेश फेसेस चाहिए रहते हैं और नेपोटिज्म नहीं। यहाँ पे क्या होता है ना, सेम एक्टर को आप देख लेना कि 10-12 साल तक रोल वो कर रहा है, सीरियल वो कर रहा है, क्योंकि उसके कनेक्शन बन जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे नेपोटिज्म चलेगा कैसे? तो आउटसाइडर को आपको चांस देना ही पड़ेगा। लेकिन ये जितनी ग्लैमरस दिखती है ना इंडस्ट्री, उतनी ग्लैमरस है नहीं। आप अगर सितारा बनना चाह रहे हो ना तो भाई वहाँ तक पहुँचने में आपको बहुत जद्दोजहद लगती है, बहुत तकलीफ़ें झेलनी पड़ती है, तब जाके आप सितारा बन बन सकते हो, अगर आप कम्प्लीटली आउटसाइडर हो।
तो वो उनको ही पता होता है कि वो वहाँ आसमान तक पहुँचे कैसे हैं। अब हर किसी के साथ नहीं होता है, नेपो बेबीज़ के साथ नहीं होता है, थोड़ा बहुत कनेक्शन होते हैं उनके साथ नहीं होता है, बाकी बहुत चीज़ों से होकर उनको गुजरना पड़ता है आसमान तक पहुँचने के लिए। यूनिटी और उसके ग्रुप के बारे में मैं आपको एक और बात बताऊँ। एक मोतीपुरी करके एक्टर था, उस पर एलिगेशंस लगाए गए थे, बहुत ही सीरियस एलिगेशंस थे माइनर के साथ, ठीक है, कि उसने गलत किया माइनर के साथ। यूनिटी और उसका पूरा ग्रुप चढ़ गया था, उस विक्टिम बच्ची के जो है परिवार को शेम कर रहा था कि पैसों के लिए ये लिए वो लिए ले, मजबूरन उसके पापा को वो केस वापस लेना पड़ा था। तो यूनिटी जी और उसका ग्रुप बहुत मजबूत है भाई। अगर ये कनेक्शन है कि भाई यूनिटी जी की वजह से हुआ तो बाकी रागिनी जो है उन्होंने इंटरव्यू में तो ये बताया था कि वो लगातार काम कर रही थी, मतलब रागिनी ने बहुत सारी एडवर्टीजमेंट भी करी थी। उन्होंने बताया कि उन्होंने 300 से ज़्यादा तो एडवर्टीजमेंट ही करी थी। जब वो आ, कुछ भी काम नहीं कर रही थी तब उसने एडवर्टीजमेंट करी थी। उसके बाद जो है शोज़ किए दो, रंजू की बेटियाँ, भास्कर भारती, फिर ये जो है ससुराल गेंदा फूल। तो क्या होता है ना, डेली सोप में आपको क्या होता है कि 16-18 घंटा आपको काम करना है, फिर वहाँ सेट पे पहुँचना है, रोज़ रोज़ नए कॉस्ट्यूम्स, मेकअप करना है, सब चीज़ें, प्लस हैवी लाइट्स, लगातार आपको काम करना है और सो जाना है। तो ऐसी जो है कंटिन्यूस हेक्टिक लाइफ की वजह से कोई भी इंसान परेशान हो जाता है, वो खाली शांति चाहता है। तो रागिनी ने बोला कि मैं ये सबसे परेशान हो गई थी, मेरी बॉडी ने रिएक्ट करना बंद कर दिया था, मुझे आप कुछ भी करो मुझे कुछ फील ही नहीं हुआ था, सेंसेशन तक मुझे फील नहीं हो रही थी। तो मैंने सोचा कि मुझे अभी ब्रेक ले लेना चाहिए, मुझे अपनी मेंटल हेल्थ पे ध्यान देना चाहिए। सिद्धार्थ ने जब पूछा कि रागिनी क्या आप डिप्रेशन में थी, तो रागिनी कहती है कि एग्जैक्टली डिप्रेशन में नहीं, लेकिन हाँ वो थोड़ा उनको फील तो हो ही रहा था, उनको सेंसेशन फील नहीं हो रही थी, वो एकदम जो है उसको सब समझ में आ रहा था कि आसपास हो क्या रहा है। देखो डिप्रेशन में भी समझ तो आता ही है कि आसपास क्या हो रहा है, लेकिन इंसान मानसिक रूप से ऐसा हो जाता है कि उसको कुछ अच्छा नहीं लगता, उसको गायब हो जाना अच्छा लगता है, उसको कोई भी इंसान अच्छा नहीं लगता। तो सेम रागिनी के साथ हुआ था। लेकिन रागिनी के केस में सबसे अच्छी बात यह है कि उनकी मम्मा द वॉरियर उनके साथ है। सब लोग हंसी मजाक उड़ाते हैं कि देखो कैसे ट्रीट कर रही है, जैसे कि बच्ची हो। वो उनको इस वजह से ट्रीट करते हैं ताकि रागिनी को कोई दूसरा ख्याल उनके मन में ना आए, वो एकदम बच्चा ही है अभी उनके लिए, और उनको जो है बिजी रखना पड़ेगा ताकि कुछ और उसके मन में थॉट्स आए ही नहीं। इसलिए उसकी मम्मी जो है ना, हमेशा आप देखना रागिनी मैं आपकी मम्मी kamini khanna, क्यों बच्चे की तरह ट्रीट करें ताकि भाई रागिनी खुश रहे। तो अगर ऐसा वो कर रहे हैं तो उसमें क्या गलत है। अब बहुत सारे लोग उनको ट्रोल कर रहे हैं कि कैसी माँ है, कैसी माँ है, बच्ची को ऐसा ऐसा कर रही है, इसको कुछ करने नहीं दे रहे हैं, इसी की वजह से जो है ऐसी हो गई। देख, ऐसा नहीं है, वो बिजी रखते हैं और एक्टिव रखते हैं ताकि रागिनी जो है वो खुश रहे, है ना। एक और बात मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूँगी, रागिनी ने सिद्धार्थ कन्नन को दिए इंटरव्यू में ये बताया था कि जब वो पुष्पा कर रही थी, मतलब ससुराल के बाद भी उन्होंने दो वेब सीरीज़ की जिसमें पुष्पा करके वेब सीरीज़ थी, तब वो एक डार्क फेस में चली गई थी, तब वो ओवर थिंकिंग करने लग गई थी, क्योंकि वो कैरेक्टर जो था एकदम डार्क था, जिसकी वजह से रागिनी जो है बहुत असर हुआ उस पर, क्योंकि वो एकदम डार्क फेस में उस कैरेक्टर के चलते चली गई थी। क्योंकि जब रिसर्च करता है कोई इंसान तो वो एक डार्क फेस में चला जाता है। मेरा एक क्राइम स्टोरी का चैनल है, वहाँ पे मैं एक केस स्टडी जो है कर रही थी। वो केस स्टडी करने के बाद मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही कि मैं वहाँ पे कोई क्राइम स्टोरी अपलोड करूँ, क्योंकि उस स्टोरी ने मुझे मेंटली डिस्टर्ब कर दिया था चार पाँच दिन के लिए, तो मेरी हिम्मत ही नहीं पड़ रही। सेम रागिनी के साथ हुआ कि वो कैरेक्टर की वजह से वो डार्क फेस में चले गए थे। अब सब लोग रागिनी को इस वजह से ट्रोल कर रहे हैं कि वो एक बच्ची की तरह बिहेव कर रही है, कामिनी जी को इस वजह से ट्रोल कर रहे हैं कि वो एकदम जैसे कि रागिनी को याद नहीं क्या कि वो उसकी मम्मा है। देखो, एक माँ से बेहतर कोई नहीं समझ सकता अपनी बेटी को, और उनको अच्छे से पता है कि इस टाइम पे उनकी बेटी को उनकी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। जहाँ पर सब लोग यही सवाल पूछ रहे हो कि रागिनी कैसी हो गई, रागिनी कैसी हो गई है, पहले कैसी थी पहले नहीं, लेकिन किसी को पता नहीं कि रागिनी किस चीज़ों से होकर गुजरी है। वो खाली अपनी माँ, उसकी माँ ही जानती है, जिस वजह से उनकी माँ हमेशा एक ढाल की तरह उनके साथ जो है घूमती रहती है। तो प्लीज़ जितना हो सके उतना पॉजिटिव कमेंट करना रागिनी के प्रोफाइल के नीचे, रागिनी के यूट्यूब वीडियोस के नीचे। कुछ भी ऐसा सवाल मत पूछना कैसी थी, क्या हो गई, बस उसको उसको अच्छी हेल्थ के लिए विशेष दीजिए, उसको मोटिवेट करिए, ना कि उसको ये पूछना बार बार कि भाई ये कैसे हो गया, क्या हो गया, है ना। हाँ, रागिनी का इंस्टाग्राम थोड़ा स्ट्रेंज लग रहा है, लेकिन ठीक है भाई, उसको ऐसा करके अच्छा लग रहा है, वो फील गुड कर रही है तो क्या ही दिक्कत है। वो किसी के साथ भी रैंडम कोलैब कर लेती है, लेकिन ठीक है, जहाँ तक उसको अच्छा लग रहा है, उसको खुशी फील हो रही है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। मेरी शुभकामनाएं हैं रागिनी के साथ, रागिनी खूब तरक्की करे, रागिनी की सेहत जो है एकदम ठीक हो जाए, रागिनी खुश रहे और रागिनी अपनी मम्मा को प्राउड फील कराए। कामिनी जी के चैनल की लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी, आप चाहिए तो विजिट कर सकते हो, वहाँ पर वो और रागिनी कंटेंट अपलोड करते रहते हैं। फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट प्रकाश में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।